parineeti, lagerahomunnabhai, Guru, Ishqiya, thedirtypicture जैसी हिट फिल्में देने वाली बॉलीवुड की हीरोइन vidya balan ने अपना नाम बनाने के लिए कड़ी मेहनत की। बचपन से ही हल्के भारी शरीर के कारण मलालत झेलने वाली vidya balan ने अपने टैलेंट के दम पर पहले टीवी फिर फिल्मों में अपनी अदाकारी का जलवा बिखेरा। vidya balan बॉलीवुड की उन चंद हीरोइंस में से एक है जो छोटी ड्रेस और ग्लैमर की चमकदार दुनिया से दूर सादी साड़ी में भी अपनी खूबसूरती से लाखों दिलों को जीत लेती हैं। अपने करियर के निराशाजनक शुरुआत करते हुए vidya balan ने एक बार कहा था, मेरी शुरुआती दो मलयालम फिल्में पूरी नहीं हो पाई और तीसरी से मैंने खुद वॉकआउट कर लिया क्योंकि मैं अनकंफर्टेबल हो गई थी। मुझे दूसरी एक्ट्रेस से रिप्लेस कर दिया गया, मुझे बदसूरत महसूस कराया गया। इससे मैं इतना डर गई कि मुझे शीशा देखने में डर लगने लगा। लेकिन मुझे खुशी है कि भगवान की कृपा से आज मैं अच्छा कर रही हूँ। मुंबई में जन्मी vidya balan को आज बॉलीवुड में बेहतरीन एक्ट्रेस में गिना जाता है। विद्या के लिए साउथ से लेकर बॉलीवुड का सफर आसान नहीं रहा। vidya balan ने अपनी मुंबई के सेंट एंटोनी कॉन्वेंट से अपनी स्कूलिंग पूरी की और सेंट जेवियर से अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की। इसके बाद vidya balan ने बॉम्बे यूनिवर्सिटी से सोशियोलॉजी से मास्टर्स डिग्री हासिल की। केरल के पालघाट के परिवार में जन्म लेने वाली विद्या के पिता P R Balan ETC channel के वाइस प्रेसिडेंट भी रहे हैं। विद्या ने अपने करियर की शुरुआत टीवी पर निरमा बेचकर की। साल उन्नीस सौ पचानवे में vidya balan को hum paanch नाम का टीवी सीरियल मिला। इस सीरियल के जरिए विद्या ने अपनी एक्टिंग निखारी और आगे का रास्ता तय किया। इसके बाद विद्या टीवी और शॉर्ट फिल्में करने लगी। हंसते खेलते, रिश्ते, द वॉयलन सोनाटा, कभी आना तू मेरी गली, सीखो ना जैसे टीवी सीरियल्स और शॉर्ट फिल्में की। इन फिल्मों और कमर्शियल्स ने फिल्म मेकर्स का ध्यान खींचा। साल 2003 में vidya balan को बंगाली फिल्म भालो ठीको मिली। इसके बाद साउथ की फिल्म कालारी विक्रमन में vidya balan को अच्छा किरदार मिला। इसके बाद विद्या का फिल्मी सफर शुरू हो गया। vidya balan को करीब 10 साल लगे और उन्होंने अपने टैलेंट का ऐसा प्रदर्शन किया कि आज भी उनकी एक्टिंग का कोई सानी नहीं। साल 2005 में vidya balan को parineeti नाम की फिल्म मिली। इस फिल्म से विद्या की असली एक्टिंग लोगों को देखने को मिली। vidya balan को इस फिल्म के लिए काफ़ी सराहा गया। इसके बाद विद्या के करियर की गाड़ी चल निकली। साल 2006 में lagerahomunnabhai से विद्या पूरे देश में हीरोइन बन गई। इसके बाद vidya balan ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और गुरु, सलाम इश्क, एकलव्य, bhoolbhulaiya, हल्ला बोल, किस्मत कनेक्शन, इश्किया जैसी कई शानदार फिल्में की। साल 2011 में एक फिल्म रिलीज हुई। फिल्म का नाम था सिल्क। ये फिल्म साउथ की हीरोइन रही सिल्क स्मिता के करियर पर बनी थी। इस फिल्म में vidya balan ने सिल्क का किरदार निभाया था।
vidya balan की एक्टिंग स्किल्स इस फ़िल्म में काबिल तारीफ़ रही। vidya balan ने इस किरदार को करने के लिए खुद को समर्पित कर दिया। इस फ़िल्म के दौरान vidya balan दो पैकेट सिगरेट पिया करती थी। फ़िल्म रिलीज़ हुई और vidya balan ने खूब तालियाँ बटोरी। इस फ़िल्म में vidya balan ने अपने अभिनय की अमिट छाप छोड़ी। vidya balan बॉलीवुड की ऐसी एक्ट्रेस हैं जिन्होंने बिना छोटी ड्रेस के साड़ी पहनकर लाखों दिलों पर राज किया है। vidya balan ने 14 दिसंबर 2012 को सिद्धार्थ रॉय कपूर से शादी कर ली। अपने करियर के शुरुआती दिनों में वज़न ज़्यादा होने को लेकर आलोचना झेलने वाली vidya balan ने मौका मिलते ही अपनी एक्टिंग से सभी को चुप कराया। साल 2012 में रिलीज़ हुई vidya balan की फ़िल्म कहानी में उन्होंने ऐसी एक्टिंग की कि हर कोई उनका दीवाना हो गया। इस फ़िल्म में विद्या को काफ़ी सराहना मिली। इस फ़िल्म का दूसरा पार्ट साल 2016 में रिलीज़ किया गया। दोनों ही फ़िल्मों में vidya balan ने दिखाया कि वो कितनी गंभीर और शानदार एक्ट्रेस हैं।